आई होप स्क्रीन जो है वो आप सभी को शो हो रही हो।
Yes sir.
हाँ जी।
शो हो रही है सबको? कोई ऐसा तो नहीं है जिसको स्क्रीन नहीं शो हो रही हो?
Yes sir.
तो जो पहला पॉइंट मैं आपको कह रहा था regarding the answer writing ma'am,
हाँ जी सर।
आपको जो है वो आंसर राइटिंग के लिए मेरे अकॉर्डिंग, मतलब जो मैं जितना मैं ऑब्जर्व कर पाया हूँ आपके आंसर्स को जो मैंने कल देखे थे उसके अकॉर्डिंग, इवन अभी और आंसर भी आपके देखने पड़ेंगे तो ज़्यादा बेहतर क्लियर होगा कि कहाँ कहाँ पे जो है वो इम्प्रूवमेंट करनी चाहिए, कहाँ पर नहीं।
जी सर।
बट मैं आपको ये कहूँगा कि आप ना रेगुलर कम से कम जो है वो टेन टू फिफ्टीन डेज जो है वो रेगुलर आंसर लिखो।
Okay sir. Okay sir.
डेली का टारगेट फिक्स करो कि पाँच से दस जो है वो लिखने ही लिखने हैं क्वेश्चंस। और कोशिश ये करो, देखो स्टार्टिंग में मैं आपको एक बात बताता हूँ, आप सभी ये ध्यान से सुनना कि अब हमारे पास जो टाइम होता है ना आंसर लिखने का, अब अगर हम रोज तीन घंटा लिखेंगे, ठीक है, थ्री आवर, तो फिर हम हमें ये एक डाउट रहता है कि हम रिवाइज कब करेंगे।
Okay sir. हाँ जी। Yes. Yes sir.
मेन तो फैक्ट है ना कि हमें रिवाइज करना है, हमें नया पढ़ना है, हमें कंटेंट कलेक्ट करना है, हमें डाटा कलेक्ट करना है, तो फिर हम नया कब पढ़ेंगे।
Yes sir.
लेकिन अगर तीन घंटा नहीं लिखेंगे तो फिर प्रैक्टिस भी नहीं होगी, ये भी प्रॉब्लम है सबसे बड़ी।
Yes sir.
तो फिर कंफ्यूजन है कि करे क्या, या तीन घंटा लिखे रोज, क्योंकि अगर तीन घंटा लिखते हो, मान लीजिए अगर हम दस घंटे रोज पढ़ते हैं और तीन घंटा सिर्फ आंसर राइटिंग करते हैं, तो मतलब सात घंटे बचे। अब सात घंटे में हम क्या क्या पढ़े, हम एक घंटा न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, ठीक है, और एक घंटा करंट अफेयर पढ़ते हैं, बच गए पाँच घंटे। तो पाँच घंटे में हम कोई एक सब्जेक्ट पढ़े, रिवाइज करें, क्या करें, या डाटा कलेक्ट करें। सपोज दैट डाटा कलेक्शन में भी जो अब हम दो घंटे लगा देते हैं, तो अब सिर्फ तीन घंटे बचे हैं, और तीन घंटे में एक ही सब्जेक्ट पढ़ा जा सकता है, सिर्फ दो सब्जेक्ट नहीं पढ़े जा सकते। तो इस चैलेंज को कैसे एड्रेस किया जा सकता है, इसका एक बेस्ट सोल्यूशन है, ठीक है, जो सोल्यूशन मैंने थोड़ा सोचकर बनाया कि हम क्या कर सकते हैं, एट टू टेन क्वेश्चन रोज लिख सकते हैं। आठ से दस क्वेश्चन लिखने के लिए हमें एक घंटा लगेगा, वन आवर। और पेपर में भी ऐसा होता है, शुरू का जो एक घंटा होता है उसमें हम आठ से दस क्वेश्चन ही लिख पाते हैं, इससे ज़्यादा नहीं लिख पाते, ज़्यादा से ज़्यादा दस लिख लेंगे, एक्सट्रीम तो लिख ही नहीं पाएंगे। दस लिखने का मतलब जो है वो हो गया कि आप छः सात मिनट दे रहे हो, तो अप्रॉक्सीमेटली जो है वो आठ से दस क्वेश्चन फर्स्ट आवर में लिखे जा सकते हैं। तो या तो आप आठ से दस क्वेश्चन करो, या फिर ये डिसाइड करो कि हम क्या करेंगे, नाइन्टी मिनट्स जो है वो हर रोज आंसर राइटिंग करेंगे। ये नाइन्टी मिनट्स जो है वो हमने आंसर राइटिंग ही करनी है और कुछ नहीं।
पहला तो ये हो गया कि 90 मिनट आंसर। अब सेकंड पॉइंट आता है कि 90 मिनट कब सिलेक्ट करने हैं, क्या शुरू में या फिर आप सुबह ही, मतलब जैसे कि पढ़ना शुरू किया तभी तुरंत लिखना शुरू कर दो, या लास्ट वाले टाइम की पाँच छः बजे जो है वो लिखेंगे। तो ये आप अपने अकॉर्डिंग डिसाइड कर सकते हैं। बट अगर हम इसे लाइक दस बजे से अगर पेपर शुरू होता है तो अगर हम इसको दस बजे से लेकर साढ़े ग्यारह बजे तक करते हैं, इलेवन थर्टी तक करते हैं, तो वो एक आइडल टाइम होगा। तो इसमें हमारी स्पीड भी बनेगी, एक्यूरेसी भी बनेगी और हमें ये लगेगा कि आंसर राइटिंग तो हमने लिख ली है, अब हम कुछ और पढ़ सकते हैं। अगर आप इसको शाम के लिए छोड़ते हो, for example like five to six thirty जो है वो आप इसको छोड़ते हो, तो उस केस में आपके पास एक चैलेंज होगा कि फिर उस टाइम आपका मन नहीं करेगा और माइंड ऑलरेडी थक जाता है। लेकिन जब हम एग्जाम में जाएंगे दस बजे तो हमने उससे पहले जो है वो एक फ्रेश माइंड होगा हमारा, बिल्कुल एग्जाम की थोड़ी बहुत टेंशन होगी लेकिन माइंड जो है वो बिल्कुल फ्रेश होगा। तो कोशिश करो कि साढ़े दस, दस से लेकर साढ़े ग्यारह बजे के बीच ही लिखो, या फिर अगर किसी के पास लगता है कि वो मॉर्निंग में बिजी है तो वो सुबह जल्दी लिख सकता है, लाइक सिक्स छः बजे से लेकर साढ़े सात बजे तक वो आंसर अपने लिखे और साइड हो जाए आंसर लिख के। ये बेसिक स्टेप जो है वो फॉलो किया जा सकता है, क्योंकि अब जो है वो एग्जाम के लिए I think अगर ऐसा रहता है कि एग्जाम जो है वो दिसंबर में होगा तो हमारे पास अप्रॉक्सीमेटली जो है वो फोर्टी डेज ही रहते हैं। तो अब आप ये देख लीजिए कि फोर्टी डेज में हमें क्या-क्या कंप्लीट करना है, और फोर्टी डेज में हमारे पास टारगेट में हिंदी और इंग्लिश भी होगी, साथ में हमें जो है वो एसे भी प्रैक्टिस करना है। फिर कंफ्यूज, फिर लास्ट में ये रहता है कि हम क्या करते हैं यार पढ़ लेते हैं जल्दी जल्दी, लिख तो हम वहाँ लेंगे, लेकिन लिखते हुए फिर प्रॉब्लम ये होती है कि अच्छा यार हमने बिफोर लिखा, फिर हमें लगा कि बिफोर नहीं लिखना चाहिए था, फिर हम इसको कट कर देंगे, फिर हम कुछ और लिखेंगे, तो फिर ये वाली जो प्रैक्टिस है ये रह जाती है, फिर ये गलतियां वहां पर भी होती है। तो इसलिए आइडियली अभी जो है वो कम से कम डेढ़ घंटा लिखो, 90 मिनट्स टारगेट रखो कि 90 मिनट्स लिखना ही लिखना है आंसर। और ये लिखना ऐसा होगा आंसर राइटिंग कि सब कुछ नोट्स बंद, नोट्स देखने ही नहीं है। जब क्वेश्चन लिखना शुरू किया तो चाहे आपको आ रहा है चाहे आपको नहीं आ रहा है, बस उसके बारे में लिखते चलो, क्योंकि पेपर में भी सेम ऐसा होगा, वहां पे जो है वो मौका नहीं मिलेगा कि हम बुक खोलें और देखें। तो जब लिखने बैठ गए तो सिर्फ लिखना ही है। इसमें आप एक काम और भी कर सकते हैं कि जब आंसर राइटिंग कर रहे हो तो अगर आप लाइब्रेरी में बैठे हो तो अपनी सीट छोड़ दो। अगर आपको ये लगता है कि हम जो है वो देख सकते हैं तो अपनी फ़ोन सब कुछ साइड रख के सिर्फ अपने पेपर, जो पेपर पेपर और पेन उठाओ और लिखना शुरू। ये क्लियर हुआ सबको? ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
Yes sir.
ज्योति मैम क्लियर?
हाँ जी सर।
ठीक है। मैम आपके आंसर्स चेक करते हैं। आ, मैं ज्योति मैम आपके आंसर चेक करते हैं आज पहले, ठीक है? इसका रीज़न है क्योंकि।
अच्छा, तो write a short note on communal award, communal award, तो इंट्रोडक्शन अच्छी है मतलब, ठीक है। एक तो मैंने आपको बताया आर, आपने बिल्कुल ध्यान नहीं दिया, नहीं लग रहा था आर।
सर वो दो टाइप के आर होते हैं ना, तो मैं।
हाँ मैम, दोनों टाइप में दोनों का ही नहीं पता चल रहा था। अब जैसे यहाँ पर है ना, इधर तो पता चल गया, लेकिन जो मिनिस्टर में आर हो गया ये नहीं पता चल रहा। तो इसके ऊपर थोड़ा सा काम आप कर सकते हैं, ठीक है।
Okay sir.
एक तो यहाँ पर मैंने वर्ड भी काउंट किया, अब 53 वर्ड्स हुए हैं। ये लग रहा है कि वर्ड कम लिखे हैं, तो आप इसमें जैसा आप दो तीन वर्ड इसमें और ऐड कर सकते थे, like divide and rule policy, ये आप मेंशन कर सकते हैं डिवाइड एंड रूल पॉलिसी को। जैसा आपने यहाँ लगी यहाँ किया ना कि ब्रिटिश क्या चाहते थे, तो आप डिवाइड एंड रूल पॉलिसी को यहाँ पर आप ऐड कर सकते हैं। रेस्ट ऑलमोस्ट क्लियर, सही है, अच्छा है, ठीक है। थोड़ा थोड़ा सा आप इसमें बता सकते हैं कि जैसे कि यहाँ पर है कि साइन ऑन जो Poona pact was sign, Poona pact भी आप लिख सकते हैं 1932, इसको भी ब्रैकेट में ये डाल सकते हैं। और साथ में आप लिख सकते हैं ना कि letter sign between Mahatma Gandhi and B R Ambedkar to resolve communal award, और ज्वाइंट की जगह, सेपरेट की जगह ज्वाइंट इलेक्टोरेट की बात की गई थी। इवन आप ये भी बोल सकते हैं यहाँ पे कि गांधी जी का पॉइंट ऑफ व्यू भी ऐड कर सकते हैं कम्युनल अवार्ड पे, कि गांधी जी ने कहा था कि जो डिप्रेस क्लासेस है वो जो है वो हिंदू सोसाइटी का ही पार्ट है, वो अलग हिस्सा नहीं है। ओके,
Okay sir.
देन उसके बाद significance of the collective responsibility, बहुत अच्छा लिखा है आपने ये आंसर, आर्टिकल भी आपने मेंशन किया इसमें 75, ठीक है, ये चलेगा, अच्छा है। इसमें लास्ट लाइन ना आप ऐसा एक बना सकते थे कि जो आपका ये कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी है ये क्या कर रहा है, प्रमोट कर रहा है the concept of government by the people for the people, क्योंकि कहीं ना कहीं यही हो रहा है ना इससे कलेक्टिवली अगर वो रिस्पॉन्सिबल हो रहे हैं तो दैट मीन्स सरकार हमारे लिए रिस्पॉन्सिबल है, तो आप इसको मेंशन कर सकते हैं, ठीक है। सिग्निफिकेंस वाली जब आप ये लाइन लिख रहे हो ना, देखो एक तो स्पेस आपको मैनेज करना पड़ेगा बिटवीन लाइंस, देन आप ये सिग्निफिकेंस नेक्स्ट लाइन से शुरू कर सकते हैं तो बेहतर रहेगा, अच्छा दिखेगा, क्लियर पता चलेगा। पॉइंट्स आपने अच्छे मेंशन किए हैं इसमें, चलेगा बहुत, ठीक है।
Okay sir.
जो आपका प्रजामंडल मूवमेंट है, इसमें एक तो आपकी देखो, अगर आप यहाँ से जो जहाँ आपने ये लिखा है ना प्रजामंडल, अगर आप इसको नेक्स्ट लाइन से शुरू करते तो आपकी इंट्रोडक्शन छोटी लगती, क्योंकि लिखी बहुत अच्छी है इंट्रोडक्शन, और शायद आई थिंक वेरी गुड, पहली बार जो है वो किसी को आंसर में गया है। तो इसमें क्या है कि जैसे आपका ये यहाँ पर आपने इंट्रोडक्शन बनाई ना इस आंसर की, तो इंट्रोडक्शन थोड़ी सी बड़ी होगी, मतलब पैराग्राफ बड़ा हो गया तो इस वजह से बड़ी लग रही है, तो आप इसको नेक्स्ट पैराग्राफ में शुरू कर सकते थे। और सिग्निफिकेंस में जो आपने ये पॉइंट ऐड किया ना यहाँ पे, ये बहुत अच्छा है।
ये यूनिक है, मतलब क्लियर पता चल रहा है कि पहले हो क्या रहा है। देन उसके बाद आपने जो पॉइंट्स मेंशन किए वो ईयर आप साथ में मेंशन कर सकते हैं, लाइक सुकेत सत्याग्रह का ईयर मेंशन करो, प्रज-, पझोता मूवमेंट का ईयर मेंशन करो, धामी रिवोल्ट का ईयर मेंशन करो। ब्रैकेट में ईयर लिखने बहुत ज़रूरी है। मैंने सबसे पहले ये क्लास में कहा था कि अगर आप किसी मूवमेंट या कोई ऑर्गेनाइजेशन को ऐड कर रहे हो तो उसका फाउंडिंग ईयर ब्रैकेट में जरूर लिखो, तो इससे रेलेवेंसी लगती है, लगता है कि यार पढ़ा है, क्लियर है, ठीक है।
ओके सर।
और पॉइंट्स कंक्लूड आपने इसको बहुत अच्छा किया है। इवन ये जो कंक्लूजन में आपने यहाँ पर पॉइंट्स ऐड किए, नाम ऐड किए, ये बहुत अच्छे हैं। तो आपको इसमें ना, अ, 120 वर्ड्स का है ये, अगर ये 8 नंबर में आता है तो आपको अप्रॉक्सीमेटली इसमें 5 नंबर मिल जाएंगे, इतने तो आराम से मिलेंगे, 5 प्लस मार्क्स आपको इसमें मिल जाएंगे। हैंड राइटिंग आपकी अच्छी है, आर को आपको थोड़ा सा ढंग से बनाना पड़ेगा, क्लियर बनाना पड़ेगा, दो मतलब थोड़ा ध्यान देना।
Okay sir.
Forest conservation policy, जब ये मेरे माइंड में, जब ये मैंने पढ़ा क्वेश्चन तो मेरे माइंड में एक बात आई कि 30% वाला फैक्टर तो जरूर होना चाहिए, और वो आपने ऐड किया है इसमें, इंट्रोडक्शन में ही वो ऐड किया है, तो वो एक अच्छा है, ठीक है, अच्छा है। थोड़ा आप इसको अंडर अंडरलाइन कर सकते हैं, मेन पॉइंट को हाईलाइट कर सकते हैं तो सही रहेगा। पॉइंट्स वेल कवर्ड, अच्छा आपने इसको फ्रेम किया है आंसर को, सही है। पर थोड़ा आई थिंक मुझे लगता है कि आप एक आधा पॉइंट जो है वो और इसमें बना सकते थे कंक्लूड करने के लिए अच्छे से इसको।
इसमें क्या कंक्लूजन लिख सकते हैं सर?
कंक्लूजन में आप डाल सकते हैं कि फॉरेस्ट जिस तरह से अगर हम देखें कि, अ, आप क्लाइमेट चेंज से फाइट करने के लिए या हिमाचल प्रदेश जो है वो एक हिली स्टेट है और जिस तरह से नेचुरल डिजास्टर्स हम फेस कर रहे हैं तो फॉरेस्ट जो है वो एक बैलेंसिंग रोल प्ले कर सकते हैं। कुछ इस तरह से जो है वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। अगर इस तरह से नहीं ऐड करना है तो कोई कोट आप लास्ट में अगर डाल सकते हैं तो वो भी ऐड कर सकते हैं, मतलब वो भी चलेगा। इवन फॉरेस्ट पॉलिसी के रिगार्डिंग हिमाचल प्रदेश का या फॉरेस्ट का डेवलपमेंट के साथ लिंक जो, जो है वो लिंक कर सकते हैं कि फॉरेस्ट जो है वो माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस जो है वो फार्मर की इनकम को जो है वो इंक्रीज करेंगे, तो वो भी हमारे लिए जो है वो हेल्पफुल रहेगा। नहीं तो simple ma'am sustainable development goal, सीधा सिंपल एस डी जी 17 है टोटल, जहां पर आप पढ़ते हो उसके सामने चिपका दो दीवार पे, दीवार पे वो गोल्स चिपका दो, रोज के रोज याद करो, एक एक गोल कंक्लूजन में ऐड करते चलो।
अच्छा जी। हाँ जी, ये ठीक लग रहा है एसडीजी वाला। ये एक पॉलिसी आती है हमेशा पेपर में।
एसडीजी वाला ऐड कर दो, एक ना एक आता है और ऐड करते चलो। फॉरेस्ट को भी आप ऐड कर सकते हो, ठीक है।
हाँ जी।
फॉरेस्ट जो है वो लाइवलीहुड, लोकल लाइवलीहुड को, अ, जो है वो प्रमोट करेंगे, तो वो वाला पॉइंट आप इसमें ऐड कर सकते हैं।
देन उसके बाद discuss the various climate zones in India. सबसे पहला तो आपको लगा नहीं कि इसमें मैप मेंशन करना चाहिए था?
हाँ जी सर, मेरे को लास्ट में लगा, फिर वो जगह नहीं बची थी।
मैम आपने 150 वर्ड्स में भी नहीं लिखा ये आंसर। पहला पॉइंट, आपको इसमें और वर्ड्स ऐड करने चाहिए थे, ठीक है, एक पेज और लिखना है। देखो आपको वहां पे जो स्पेस मिलेगा वो एक शीट और दूसरी हाफ शीट होगी, वन एंड हाफ शीट आपको मिलेगी।
150
तो आप मैप जो है वो हमेशा यहाँ याद याद रखना कि इस साइड पे आप मैप बना सकते हैं, तो मैप बनाना बहुत जरूरी था।
ओके सर, मतलब ज्योग्राफी का कुछ भी क्वेश्चन होगा उसमें मैप बनाना ही है।
डेफिनेटली अगर आपको नहीं भी आता है ना क्वेश्चन तो भी आप वहां पे मैप बनाओ, कुछ नंबर तो मिलेंगे। मैप का मतलब हो गया नंबर चुराना, नंबर आपको लेने हैं तो मैप आप यहाँ पे बनाओ।
ओके। हम्म।
प्लस साथ में देखो इसकी इंट्रोडक्शन में आप इंडिया का पहले क्लाइमेट टाइप तो बताओ कि क्या है। ओवरऑल हमारा एक क्लाइमेट टाइप है ना, मॉनसूनल टाइप हम कहते हैं, तो वो चीज़ आप मेंशन कर सकते हैं। देन उसके बाद मेजर जोन्स जो आपने यहाँ पर बताए हैं ना, तो इसमें आप ये सही है, टेम्प वेट, टेम्परेट, ड्राई, माउंटेनियस, ठीक है, coastal, okay, Mediterranean, Saharan type, Sahara savanna type, ठीक है, ये भी मेंशन होंगे। मेडिटेरियन तमिलनाडु हो गया, सवाना ग्रासलैंड्स हो गए जो आपके बनते हैं, ठीक है, इसमें बहुत सारे जो है वो ऐड करने पड़ेंगे। और जब टेक्निकल क्वेश्चन आता है फिर देखो ये कंसेप्ट आता है कि ज्योग्राफी ऑप्शनल वालों को मार्क्स क्यों नहीं मिलते हैं। प्रॉब्लम यही है कि टेक्निकल क्वेश्चन है तो आपको एग्जैक्ट लिखना पड़ेगा, तो इसमें हमें जो वो लर्न करना पड़ेगा, दैट्स द चैलेंज.
और एग्जैक्ट याद नहीं रहता।
अब इसके बाद जब आपने ये टॉपिक पढ़ लिया, आपको लग गया कि इतना मैं लिख पा रही हूँ, तो अब आपको सारा पढ़ना पड़ेगा। तो अब टॉपिक पे जाओ, क्लाइमेट जोन सारे के सारे याद कर लो, क्योंकि इस बार भी क्वेश्चन ऑलरेडी आ रखा है।
हाँ जी, पर मैंने तो सर जस्ट अब मतलब थोड़ा टाइम पहले पढ़ा, फिर मैंने लिखा तो मेरे को सिर्फ यही याद रहा।
अगेन पढ़ो, अब पता चल गया कि इतना तो याद रह गया, अब थोड़ा सा और पढ़ो तो याद रह जाएगा फिर। okay क्लियर
ओके सर। हाँ जी।
मैम आपके आंसर्स स्क्रीन शो हो रही है?
अभी आवाज़ मेरी ठीक आ रही है?
हाँ जी मैम, ओके क्लियर है।
मतलब ठीक आ रही है? ठीक है।
ओके
हाँ सर बोलिए।
ठीक है, इंट्रोडक्शन अच्छी है, ठीक है, और बहुत अच्छी इंप्रूवमेंट आपने कर दी मुझे लगा। एक काम कर सकते हो, जैसे आप इस तरह से लाइन लगा रहे हो ना, आप शील्ड शीट को फोल्ड भी कर सकते हो सिंपल,
ओके।
और वो फिर शीट जब फोल्ड कर रहे हो ना तो मैम पूरी शीट की फोटो भेजना, ठीक है, मतलब जब आप पीडीएफ बनाओगे तो पूरी शीट को बनाना, ताकि मुझे साइड में लिखने के लिए थोड़ा स्पेस मिल जाए।
अच्छा।
ओके।
ठीक है। इंट्रोडक्शन में देखो, जब तक आप, जब तक मैंने ये नहीं पढ़ा था आईआईटी गांधीनगर, तब तक मुझे ये लग रहा था कि ऐड करना चाहिए। ठीक है, प्रदेश का पी बड़ा होगा और ऑलमोस्ट इंट्रोडक्शन बहुत अच्छी है, बिल्कुल क्लियर है, डाटा भी ऐड कर दिया आपने, रेफरेंस भी दे दिया, दोनों सही है। इम्पैक्ट ऑफ राइस फार्मिंग,
सर आपने कल बोला था ना तो वही वाला चीज़ मैंने आज फॉलो कर दी।
हाँ बहुत अच्छा है,
मतलब कल आपने बोला था।
हाँ ये बहुत अच्छा तरीका है, इसको हम फॉलो कर सकते हैं। Impact of rice farming on ground water, ठीक है, आपने हर उसमें एग्जैक्ट डाटा मेंशन किया है तो चलेगा। आ, अभी भी मैप में थोड़ा सा काम करना पड़ेगा, ठीक है, तो मैप को थोड़ा सा वर्क करो मैप बनाने के ऊपर। एक तो आप इसको छोटा बना सकते हो, और
ओके।
क्योंकि हमें सिर्फ एक एक रीजन की तरफ जाना है, तो आप इतना इतने से में मैप बना सकते हो, छोटे छोटे मैप बनाने की कोशिश करो, ठीक है, तो वो ज़्यादा बेहतर रहेगा।
ठीक है। ओके।
सॉइल डिग्रेडेशन का सही है, लेकिन फ्लड इरिगेशन और इंटेंसिव इरिगेशन मुझे थोड़ा सा क्लियर नहीं हुआ। फ्लड इरिगेशन मतलब ये कहाँ से ये वर्ड आया, क्या सोचा आपने?
सर फ्लड इरिगेशन एक टाइप ऑफ इरिगेशन है जहाँ पे मतलब बहुत ज़्यादा पानी यूज़ होता है। जैसे राइस के लिए पूरा भर के पानी रहता है ना ट्रांसप्लांट के लिए, तो उसको फ्लड इरिगेशन बोलते हैं।
हाँ
एक टाइप ऑफ मतलब ये मैंने हम्म,
ठीक है, ओके, आप इसको, हाँ मतलब मैं ये समझ गया कि flood irrigation of excessive use of water कर रहे हैं हम, वो उसको यूज़ करें तो सॉइल सैलिनिटी की तरफ जा रहे हैं, ये तो सही है।
हम्म,
लेकिन आप ना यहाँ पे केमिकल पेस्ट और केमिकल एंड पेस्टिसाइड्स भी ऐड कर सकते थे,
हम्म,
वो भी आप मेंशन कर सकते हैं साथ में।
ठीक। हम्म
हाँ तो वो भी सही रहेगा, ठीक है। और क्योंकि कहीं ना कहीं जो आपका अ, मतलब जो अगर हम पंजाब हरियाणा की बात करें तो जब ग्रीन रेवोल्यूशन इंट्रोड्यूस हुआ था तो बहुत सारे केमिकल्स जो है वो बहुत ज़्यादा यूज़ किया गया था, जिससे सॉइल डिग्रेडेशन मेनली केमिकल के यूज़ की वजह से हुई थी।
हम्म, हम्म।
पर आपने सॉइल, हाँ जी,
सर मुझे एक और एक मुझे डाउट थी। जब मैं ये एक सब टॉपिक लिख रही हूँ जैसे मैंने सॉइल डिग्रेडेशन लिखा तो उसमें मैंने मतलब बड़ा सेंटेंस लिखना है कि बस मैं इम्पोर्टेंट पॉइंट्स लिख के आगे बढ़ जाऊँ? मतलब जैसे ऊपर वाला आप देख लीजिए सॉइल डिग्रेडेशन का ऊपर वाला सेकंड वाला।
हम्म
अब मुझे पूरा सेंटेंस बनाने की जगह मुझे लग रहा था कि ये मतलब ये एक्स्ट्रा हो रहा है बस इंपॉर्टेंट पॉइंट पे लिखते हैं जैसे reduced availability of potable water बस इतना लिख के छोड़ दो। इम्पैक्टिंग रूरल पॉपुलेशन सब लिखने की क्या जरूरत है?
ठीक है,
एक होता है ना जैसे कि तो ये कर सकते हैं।
हाँ मैं समझ गया आपके पास क्रिस्प क्रिस्प पॉइंट लिखना है, मेन टू द पॉइंट सीधा, वो भी चलेगा, दोनों ही चलेंगे।
हाँ।
देखो ऐसा कुछ नहीं है दोनों नहीं, इसमें दो या आप दोनों ही लिख सकते हो। अब ये डिपेंड करता है स्पेस मैनेजमेंट पे। अगर यही क्वेश्चन आपको 150 वर्ड में आता है तो आपको टू द पॉइंट लिखना पड़ेगा, लेकिन यही क्वेश्चन अगर 250 वर्ड में आ रहा है तो डेफिनेटली हमें थोड़े पॉइंट्स को एक्सप्लेन तो करना पड़ेगा।
हम्म।
तो ये दोनों ही सही होते हैं। प्लस आप एक पॉइंट माइंड में रखना, जहाँ पर जो कॉन्सेप्ट नहीं पूछा है लेकिन वो मेंशन करना जरूरी है, वहाँ आप इस तरह से फॉलो कर सकते हो कि आपने मेन पॉइंट लिखा और आपने सीधा टू द पॉइंट चले गए, वो वहाँ पर मेंशन कर सकते।
हम्म। सर इ- इसमें भी ऐसे ऐसे क्वेश्चन है सेकंड वाले क्वेश्चन जहाँ पे मैं छह पॉइंट लिख दी लेकिन तभी भी एक पेज बाकी है, तो उसमें मैं वापस दस पॉइंट लिखने भर तो आइडिया नहीं है मेरे पास, तो मैंने एक नया डायमेंशन ही कुछ डाल दिया। अब उसको हाँ ठीक है।
चलो देखते हैं उसको। ठीक है, इकोलॉजिकल जो आपका इम्बैलेंस है ये सही है, ठीक है। अब ये इम्बैलेंस तो मैं तो पढ़ गया, लेकिन ये पी भी लग रहा है मैम, छोटी छोटी बातें ध्यान देनी।
पी मैं गलती से, हाँ वो सर पी मैं गलती से कर दी फिर कट करके।
फिर इसको पूरा कट करके लिखो इस तरह से, और एक ही लाइन मारनी है ऐसे ऐसे दो दो तीन तीन लाइन मारने की जरूरत नहीं, एक लाइन मारो सीधा और आगे लिख दो, ठीक है। Habitat loss for migratory birds, देखो जैसा आपने ये मेंशन किया ना यहाँ पे एग्जाम्पल, तो नंबर इसके मिलते हैं
ओ, अच्छा।
मेनली, नंबर यहाँ से, क्योंकि ये एक परफेक्ट है, मतलब ये एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल है कि आपको पता है, आपने ये पढ़ा है, आपको ये क्लियर है।
ओ, हम्म।
इस तरह के अगर आप लिखते हो ना तो आपको एग्जाम्पल, जैसे आप केमिकल एंड पेस्टिसाइड्स है ना, तो यहाँ पर आप ग्रीन, जब सॉइल डिग्रेडेशन हुआ तो इरिगेशन ठीक है, इंटेंसिव इरिगेशन और ये सब पॉइंट सही है।
हम्म। हम्म,
आप यहाँ पर ना green revolution and excessive use of chemicals लिख सकते हो,
ओके ठीक।
तो वो दोनों क्लियर हो गया, क्योंकि पता है ग्रीन रेवोल्यूशन में ऐसा हुआ है। देन उसका alternative to water intensive rice farming, इसके इसका जो जो अल्टरनेटिव है तो क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन क्लियर। अब देखो यहाँ पर आपने मेंशन भी किया फार्मर इनकम और ग्राउंड वाटर दोनों हो रहा है, ठीक है, और साथ में स्कीम भी मेंशन कर दी, तो प्लस है कि क्लियर पता चल गया गवर्नमेंट का इनिशिएटिव भी साथ में भी। डायरेक्ट सीडेड जो आपका राइस, ठीक है, ये डायरेक्ट सीडेड मैकेनिज्म भी बोल सकते हैं हम इसको, राइस वाला भी सही है, ये भी सही है।
हम्म।
कंट्रोल्ड इरिगेशन टेक्निक, तो ये दोनों अच्छा पॉइंट है, आपने क्लियरली मेंशन किया, तो इसमें कोई भी दिक्कत नहीं लगी, ये सारे ठीक है। Then measures for the ground water recovery, ये बहुत अच्छा था,
हम्म।
ये स्ट्रक्चर बहुत अच्छा था, क्लियर था बिल्कुल, कोई इशू नहीं, ठीक है। और आप ना इसको यहाँ पर अंडर यहाँ पर भी लगा सकते हो, वहां तो ऑलरेडी लाइन लगी होती है यूपीएससी में, तो, तो उस पर तो आप नहीं टच टच कर सकते इसको, तो आप सिंपली उसे थोड़ा स्पेस देकर खुद भी लाइन लगाकर बॉक्स बना सकते हैं।
हम्म।
और मेजर्स ठीक है, पॉलिसी मेजर्स ठीक है, आपने स्कीम भी मेंशन कर दी और एक स्कीम इनफ होती है। Efficient irrigation practices, this is also correct, ये भी सही है। एक्वाफायर रिचार्ज, ये भी सही है। अभी मुझे एक बात और क्लियर हुई कि अब मुझे ये पता था कि जब आप यहाँ पे लिखे ना कंट्रोल्ड इरिगेशन टेक्निक, तो मुझे ये पता था कि आप जो है वो ये ड्रिप इरिगेशन वाला आगे कहीं मेंशन करोगे, क्योंकि आपने यहाँ पर ये नहीं लिखा एज एग्जाम्पल, तो मैं समझ गया था कि रिपीट करने वाले वर्ड को अवॉइड कर रहे हो।
कंक्लूजन अच्छा है और इवन कंक्लूजन में एस डी जी सिक्स डाला है, नाइस।
सर वो आपने ही बोला सब जगह पे एसडीजी डाल दो तो मैं वही सोच के बोल के डाल
ये बनाना देखो वही है ना कि इंट्रोडक्शन और कंक्लूजन आपके बने होने चाहिए पहले से। जनरल टॉपिक्स होते हैं एनवायरनमेंट, वुमेन, एजुकेशन, हेल्थ, इनके ऊपर आपके जो है वो कंक्लूजन और इंट्रोडक्शन क्लियर होनी चाहिए। प्लस जो आईआर वाले क्वेश्चन होते हैं, आईआर सेक्शन जैसे कि ऑर्गेनाइजेशंस होगी, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, इनके विजन जो है वो आपका क्लियर होना चाहिए। एक विजन वाला पॉइंट तो हमें हमेशा ऐड ही करना है, तो वो हमें क्लियर होना चाहिए बिल्कुल,
दो।
पहले से बना के रखो। जैसे कि हमने इंडो पैसिफिक रीजन का ही देख लो, तो वहां पर economic cooperation, peace and stability, regional peace and stability, ये विजन है, तो ये क्लियरली है, ये माइंड में रखना। देन उसके बाद how can crop diversification diversification contribute to sustainable agriculture practices in water stress region of India. तो water stress region of India आपने थोड़ा लेट मेंशन किया है, बट चलेगा क्योंकि वो बाद में बता रहे हो आप, लेकिन इसमें इंट्रोडक्शन अच्छी है, ठीक है। इंट्रोडक्शन थोड़ी सी मतलब पहली वाली जो इंट्रोडक्शन थी पहले आंसर की वो बहुत अच्छी थी, तो उसके कंपैरिजन में ये नॉर्मल है।
थोड़ा फैक्चुअल था मतलब ऊपर वाला ये जैसे जनरल हो गया मुझे लगता है वो ऊपर वाला थोड़ा इन्फॉर्म-
हाँ वो बहुत अच्छी थी। हाँ आप इसमें एक क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन के रिगार्डिंग कुछ ऐड कर सकते हैं, लाइक क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन जो है वो एक लेटेस्ट फिनोमेनन है जिसको जो है वो प्रमोट किया जा रहा है ड्यूरिंग द फेज ऑफ ये जो क्राइसिस जिस तरह से चल रहे हैं, या जो हम सस्टेनेबल एग्रीकल्चर प्रैक्टिस को प्रमोट कर रहे हैं, तो उसमें crop crop diversification important role play कर रहा है। आप यहाँ पे कोई रेफरेंस डाल सकते हैं किसी ऑर्गेनाइजेशन का। और क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन में ना कहीं ना कहीं नबार्ड बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। नबार्ड जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है क्रॉप डाइवर क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन में, तो उसको जो है वो आप एक बार देख सकते हैं। मतलब नबार्ड की जो पॉलिसी है वो एक बार पढ़ लेना with respect to rural development.
ओके। हम्म।
Benefits well mention, water conservation okay सही है। थोड़ा सा इसमें बता सकते हैं कि वाटर कंजर्वेशन क्यों, अगर आपको लगता है कि आपके पास थोड़े पॉइंट कम आ रहे थे तो आप वो मेंशन कर सकते हैं कि हमारे पास जो है वो वाटर अवेलेबिलिटी जो है वो अब कम हो रही है। इम्प्रूव सॉइल हेल्थ, ठीक है, न्यूट्रिएंट साइकिल फिक्स, एटमॉस्फेरिक ये सही है, अब अच्छा है, even you mention this also, ठीक है। एनहेंस फार्मर इनकम, ठीक है, by reducing dependence on single crop, ठीक है, प्रमोट न्यू मार्केट, ओके सही है, मतलब एक न्यू मार्केट भी प्रमोट करेगा। प्लस साथ में ना एक आप लिख सकते हैं सबसिस्टेंस फार्मिंग।
उसको भी आप इसमें देख सकते हैं साथ में। Biodiversity support, okay, reduce reliance on chemical pesticides, किस तरह से, तो आप ये बता सकते हैं, ठीक है। Reduce soil erosion, help in क्या है, हेल्प्स, ये क्या लिखा है आपने,
बाइंड
बाइंड नहीं लग रहा है ये, थोड़ा एक बार चेक कर लेना। कीप इट रूटेड, ठीक है, रिड्यूस सॉइल इरोजन, ओके, ये भी सही है।
अब सर देखो अब मेरे साथ ये दिक्कत हो रही थी अब रिड्यूस सॉइल रीजन अपने आप में काफी है लेकिन सब में मैंने एक सेंटेंस लिखा है तो सोच रही इसमें भी कुछ लिख दूँ जबरदस्ती से। तो जरूरी है क्या बस ऐसे नहीं लिख सकती क्या?
ओके अभी अभी नहीं नहीं नहीं, एक्चुअल में आ, ये पॉइंट ना ये बनेगा एग्जाम्पल, ये सॉइल रिड्यूस सॉइल इरोजन ये एग्जाम्पल है, आप लिखो यहाँ पर इसको, जैसे आपने बायोडाइवर्सिटी स्पॉट लिखा ना, सपोर्ट लिखा ना, तो आप इसको यहाँ पर एग्जाम्पल में ऐड करो।
हम्म,
आप यहाँ पर इकोलॉजिकल बैलेंस को लिखो, बायोडाइवर्सिटी के साथ इकोलॉजिकल बैलेंस प्रमोट कर रहा है।
हम्म,
कैसे? सबसे पहला तो है biodiversity conservation and also reduce soil erosion,
हम्म,
तो आप इसको इन किसके साथ यहाँ पर डाल सकते हैं, इकोलॉजिकल बैलेंस में। इकोलॉजिकल बैलेंस में आप एक बायोडाइवर्सिटी वाला एग्जांपल डालो और सेकंड एग्जांपल डालो सॉइल इरोजन वाला, कि सॉइल इरोजन को भी कम करता है।
ओ, सर ये ठीक है बट लाइक होता है बहुत बार कि पॉइंट्स लिखे हैं समझिए बाय इनहांस फार्मर्स इनकम लेकिन इसमें भी एक दो पॉइंट लिख सकते हैं लेकिन कोई कोई ऐसा पॉइंट होता है जहाँ पर इसमें एडिशनल लिखने के लिए जैसे कि helps bind the soil and keep it rooted ये मैंने मतलब ऐसे ऊपर ऊपर से लिख दिया क्योंकि सब में लिखा हुआ है। तो ज़रूरी तो नहीं है ज़रूरी है क्या कि अब एक सेंटेंस
हाँ मैम, अगर आप ऐसे पॉइंट्स में लिख रहे हो तो आपको थोड़ा एक्सप्लेन तो करना पड़ेगा ना आगे, अदरवाइज reduce
जैसे कोई कोई सेल्फ एक्सप्लेनेबल होता है।
रिड्यूस सॉइल इरोजन नहीं मैम, ऐसा नहीं है।
ऐसा
फिर वो पता क्या है, आपने ऊपर सब में लिखा है तो फिर इसमें भी ऐड करना पड़ेगा। रिड्यूस सॉइल इरोजन में आप कुछ बता भी सकते हैं, ठीक है, लाइक मिक्स फार्मिंग या कोई एक इनिशिएटिव, कुछ आपको बता जस्टिफाई करना पड़ेगा ना। आपने ये स्टेटमेंट लिख दिया और जस्टिफाई नहीं किया, सेल्फ जस्टिफिकेशन मैं समझ गया आपकी, लेकिन फिर भी मुझे क्लियर, मतलब आपने जब ऊपर से सारे में मेंशन किया तो इसमें भी मेंशन करना पड़ेगा।
ओके ठीक ठीक है।
देन उसके बाद सोशल इकोनॉमिक बेनिफिट्स, सिर्फ एक ही लिखा है आपने। सोशल, आप सोशो इकोनॉमिक में जो है वो आपको डबलिंग फार्मर इनकम को ऐड करना पड़ेगा, फार्म डेवलपमेंट को लिखना पड़ेगा, वुमेन एम्पावरमेंट को आप लिख सकते हैं, फॉर एग्जांपल फार्मर वुमेन या वुमेन फार्मर, उसको मेंशन कर सकते हैं, एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो रही है, ये भी सही है। सोशो इकोनॉमिक में शेयर इन जीडीपी इंक्रीजेस, ये भी आप मेंशन कर सकते हैं कि share in GDP also increases. Challenges क्या है सबसे इंपॉर्टेंट चैलेंजेस, तो चैलेंजेस ग्राउंड वाटर डिप्लेशन, ठीक है, आपने पंजाब में हम्म
सर सर ये वाला पॉइंट पूछा ही नहीं है क्वेश्चन में।
सोशो इकोनॉमिक बेनिफिट
चैलेंजेस क्या है? नहीं जैसे कि क्वेश्चन में है नहीं ये चीज।
मैम ये लिखनी पड़ेगी ना, छोड़ नहीं सकते क्योंकि आपको सीधा पूछा है कि हाउ कैसे क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन कंट्रीब्यूट कर सकती है, बट लेकिन आपको साथ में बताना है कि कंट्रीब्यूट तो कर रही है लेकिन कुछ चैलेंजेस भी है,
तो भी, भी हम्म, हम्म,
तो वो चैलेंजेस आप बता सकते हैं।
ओके।
तो चैलेंजेस आपने नॉर्मली ज़्यादा नहीं बताई हैं, सही बताई हैं, कम लिखे हैं, ठीक है।
हम्म। मतलब सर मैंने इसलिए भी लिखी क्योंकि अगर मैं ये नहीं लिखती तो फिर मैं उसको दस पॉइंट करना मेरे लिए मुश्किल था क्योंकि दो पेज तो भरना है।
कंक्लूजन भी तो बनाना है, कंक्लूजन कैसे बनाओगे? सिर्फ और सिर्फ बेनिफिट्स लिखकर, सोशल इकोनॉमिक बेनिफिट लिखकर, बेनिफिट जहां लिख रहे हो वहां चैलेंजेस लिखने पड़ेंगे और कंक्लूड करना पड़ेगा क्योंकि गवर्नमेंट के इनिशिएटिव भी बनाने हैं साथ में। तो ये चैलेंज
तो सर चैलेंजेस सबसे ऊपर लिखना था क्या फिर उसके बाद बेनिफिट्स?
नहीं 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 सही लिखे हैं, नहीं नहीं सही लिखे हैं आपने चैलेंजेस, कुछ भी चेंज नहीं करना था इसमें।
ओके।
बेनिफिट्स ठीक है, आपने बता क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन की डेफिनेशन ऐड होनी थी एग्जैक्ट पूरी, देन उसका बेनिफिट्स हो गए, बेनिफिट्स क्लियर है कि इतने ये बेनिफिट्स है, लेकिन बेनिफिट्स तो हैं बट कुछ चैलेंजेस भी हैं साथ में जिनको हमें एड्रेस करना पड़ेगा ताकि हम फुल पोटेंशियल पर चले।
अच्छा। ओके। हम्म।
और फिर आपने इसको लिखा भी है कि दीज इश्यूज जो है वो emphasize the need, urgent need for promoting crop diversification. ये जो चैलेंजेस है ये बोलते हैं क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन को through the policy intervention awareness and technology. ठीक है, आप एग्जाम्पल लिख सकते हो, फॉर एग्जाम्पल रिसेंट इनिशिएटिव कोई भी, जैसे कि परंपरागत कृषि योजना, ठीक है, गवर्नमेंट का इनिशिएटिव है, या फिर आप ऑर्गेनिक फार्मिंग जो प्रमोट कर रहे हैं उसको मेंशन कर सकते हैं, या जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग, ये सभी एग्जांपल्स जो है वो ऐड किए जा सकते हैं। जीरो बजट,
मतलब सर एग्जाम कंक्लूजन में हम नई बातें कर सकते हैं जो भी एग्जाम्पल वाली चीज।
हाँ, zero budget natural farming, organic farming, ठीक है, या फिर हम बोल सकते हैं कि क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है at the rate two zero four seven तक, कि भारत को अगर एक डेवलप्ड नेशन बनना है तो उसमें एग्रीकल्चर जो है एग्रीकल्चर सेक्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, और कहीं ना कहीं एग्रीकल्चर के लिए क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन जो है वो एक की रोल जो है वो की या क्रूशियल जो है वो कंसेप्ट हो सकता है। इसमें भी आप एसडीजी को ऐड कर सकते थे, या आप न्यूट्रिएंट वाला एग्जांपल भी इसमें ऐड कर सकते हो, जैसा न्यूट्रिशन का हम बात कर रहे हैं ना, तो राइस फोर्टिफिकेशन इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल है, वो भी आप इसमें मेंशन कर सकते हैं। क्लियर?